Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग एवं गुणनफल ज्ञात करने। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, रिक्वेस्ट है। अगर अभी भी आपको नहीं सीखना है पूरा तो आप वीडियो यहीं स्किप कर दीजिए, बंद कर दीजिए। अगर पूरा सीखना है तो वीडियो को पूरा देखिएगा। शून्यकों का योगफल और गुणनफल बहुत ज़्यादा पूछता है एग्जाम में, तो पूरा सिखाऊंगा दोस्तों हंड्रेड परसेंट। करा द्विघात बहुपद two x square minus eight x plus six के शून्यकों का योग एवं गुणनफल ज्ञात करें। देखिए दोस्तों, ये आपका द्विघात समीकरण है, इसमें अंक कुछ भी हो सकता है आपका, ठीक ना। द्विघात समीकरण का रूप है, अंक कुछ भी हो सकता है, इसका कोई लिमिट नहीं है। पहले जो दोस्तों इसमें द्विघात बहुपद लिख लेंगे, टू एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः। देखिए दोस्तों, ये होता है ए, एक्स स्क्वायर का गुणांक ए होता है, एक्स का गुणांक बी होता है, अचर पद सी होता है। यानी कि आपका ए बराबर हो जाएगा दो, उसके बाद बी बराबर हो जाएगा एक्स का गुणांक। एक्स का गुणांक अगर प्लस में रहे तो सिर्फ प्लस में आठ लिखना है, लेकिन माइनस रहे तो माइनस आठ आपको लिखना होगा। माइनस में कुछ भी रहे लिखना होगा आपको, ठीक। उसके बाद अचर पद यानी कि सी आपका हो जाएगा छः। अगर माइनस में छः रहता तो माइनस छः लिखना पड़ता, ठीक, माइनस आपको लिखना ही पड़ेगा। अब कह रहा है शून्यकों का योग। शून्यक जो होता है दोस्तों अल्फा और बीटा, उसका योग निकालना है और गुणनफल यानी कि शून्यक का गुणनफल भी निकालना है, यानी कि अल्फा और इंटू बीटा, ठीक। तो देखिए दोस्तों, हम आपको विस्तार से समझा रहे हैं। शून्यंकों शून्यंकों का योग, योग या योगफल भी कह सकता है, दोनों एक ही चीज है, योग या योगफल। इसको लिखते हैं अल्फा प्लस बीटा, ठीक ना। कहीं कहीं आपको पूछ देगा हिंदी में शून्यंकों का योग, तो आपको यही सूत्र लगाना है अल्फा प्लस बीटा। कहीं कहीं यह यही दे देगा अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करें, तो बात एक ही है, आपको समझना है, ठीक। अल्फा प्लस बीटा पूछ दे या शून्यंकों का योग पूछ दे तो इसका सूत्र होता है माइनस बी बाय ए। सूत्र आपको याद रखना है, ठीक। अब देखिए दोस्तों, minus B by A, B की जगह क्या है, माइनस आठ है, माइनस आठ बटे ए, ए की जगह क्या है, दो है, यानी कि क्या निकल जाएगा दोस्तों, माइनस माइनस प्लस आठ बटे दो कट जाएगा, कितना निकलेगा, चार। ये आपका योग या योगफल निकल गया। योग पूछे, शून्यकों का योग पूछे या अल्फा प्लस बीटा पूछे, सूत्र यही लगाना आपको, ठीक ना। कभी कदाल हिंदी में भी पूछ देता है, जैसे यहाँ हिंदी में कर रहा है, कभी कदाल आपको यही दे देगा अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करें।
उसके बाद कह रहा है कि एवं गुणनफल ज्ञात करें, गुणनफल भी निकालना है, तो लिखेंगे शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल, गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा या अल्फा गुना बीटा भी दे देगा। कहीं कहीं पूछ देगा अल्फा गुना बीटा का मान ज्ञात करें, या पूछ देगा शून्यांक का गुणनफल ज्ञात करें, तो दोनों एक ही चीज है दोस्तों, इसलिए मैं दोनों चीज एक साथ बता रहा हूँ। इसका सूत्र होता है C by A, C by A, C की जगह क्या है छः है बटे ए, ए की जगह क्या है दो है, कट जाएगा तीन बार में, यानी कि आपका आंसर हो गया चार कोमा तीन आंसर हो गया। ठीक, यहाँ नहीं भी लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बस यही छोड़ देना आपको। इस प्रकार आपको गुणनफल और योगफल निकालना है। ठीक, अंक कुछ भी हो सकता है, अंक पे ध्यान नहीं देना, बस मैं बस मैंने जो स्टेप बताया इसको ध्यान में आपको रखना है। ठीक, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।